नमस्कार, कैसे हैं आप? G20 के सफल आयोजन के बाद दुनिया भर में भारत का डंका बजा। रूसी राष्ट्रपति पुतिन भारत तो नहीं आए, लेकिन रसिया में बैठ करके प्रधानमंत्री मोदी की तारीफ की इस सफल आयोजन के लिए। महफिल लूट कर ले गए British prime minister Rishi Sunak ने सनातन भारत का गौरव बढ़ाया। G20 की बैठक में दुनिया के देश जान पाए वसुधैव कुटुंबकम क्या है और क्यों दुनिया भारत की नजर से देखी जानी चाहिए, क्यों हर राष्ट्राध्यक्षों को प्रधानमंत्री मोदी ने खुद वसुधैव कुटुंबकम का मायने समझाया, क्यों उन्हें कोणार्क की वो घड़ी के सामने में हर फ्रेम खिंचवाया और क्यों नालंदा विश्वविद्यालय की तस्वीर दुनिया के सामने रखी। दरअसल congress इन्हीं सब चीजों से जली भुनी थी और मोदी देश को यही दिखाना चाहते थे कि भारत के गौरव से congress कैसे बिलखती है, कैसे। अब G20 का आयोजन खत्म हुआ तो BJP कार्यालय में सीईसी की बैठक थी। दरअसल भाजपा और मोदी स्टाइल ऑफ politics जो है भाजपा का, उसमें एक काम समाप्त होने के बाद ही मोदी दूसरे में लग जाते हैं। G20 के सफल आयोजन को भुनाना उद्देश्य नहीं था, उद्देश्य था सीईसी मतलब भाजपा के चुनाव समिति की बैठक, जो आगामी जो विधानसभा चुनाव छत्तीसगढ़, राजस्थान और मध्य प्रदेश में होने हैं, उसकी कैसे तैयारी की जाए। प्रधानमंत्री मोदी उस सीईसी के मेंबर हैं, जेपी नड्डा भाजपा के अध्यक्ष हैं और BJP कार्यालय में देश का प्रधानमंत्री आया था तो स्वागत तो बनता है। प्रधानमंत्री मोदी का स्वागत G20 के लिए हुआ, उस सफल आयोजन के लिए। बैंड बाजा के साथ फूलों की बारिश हुई, ये देखकर congress बौखला गई। congress बौखला गई, तड़प गई और congress के खैराती या खेल करने लगे कि G20 तो देश की उपलब्धि है, इसमें BJP का क्या। दरअसल सरकार तो BJP की है, खैराती भूल जाते हैं। और कमाल की बात यह है कि जब congress ने हाथ खोल करके, मुंह चियार चियार करके जब इस G20 की बुराई की, सिर्फ इसलिए प्रियंका वाड्रा कहती है कि भारत मंडपम में पानी जम गया था।
इससे सब कुछ पता चल गया।
सुबह तो मैंने देखा कि इनके G20 जब हो रहा था तो बारिश आई और सारा जितना भी वो जहां पे वो G20 की मीटिंग रख रहे हैं उसमें सारा पानी फैल गया है। मेरे मन में एक बात आई कि शायद जो हमारे देशवासी डर के मारे कह नहीं पा रहे हैं, भगवान ने कह दिया कि अपना अहंकार कम करो, अपना अहंकार कम करो। इस देश ने तुम्हें बनाया है, इस देश ने नेता बनाया है, इस देश को आगे रखो, इस देश की जनता को सर्वोपरि बनाओ।
दरअसल भारत मंडपम के एक हिस्से में दिल्ली एनसीआर में हुई जोरदार बारिश के कारण कुछ घंटों के लिए जल जमाव हो गया था, लेकिन आधुनिक तकनीक से कुछ ही देर में वो जल जमाव को ठीक कर लिया गया। प्रियंका वाड्रा वही तस्वीर उठा करके अपने Twitter से या यूं कहें भाषण से मंचों पे कहने लगी, तो प्रियंका वाड्रा के बयान को उठा करके congress के कई खैराती पत्रकार कूदने लगे बारिश के कुछ पानी दिखा करके। तो स्वाभाविक है जब congress इस मैदान में उतरी तो फिर सी डब्ल्यू सी की भी कॉमनवेल्थ गेम की भी बात हुई, सी डब्ल्यू और कॉमनवेल्थ गेम की बात जब भी होती है तो भारत के उस खेल सफल आयोजन की नहीं, उसके भ्रष्टाचार की चर्चा होती है। congress के जितने खैराती पत्रकार हैं, धान गेहूं एक्सपर्ट चाहे वो या कोई और जो यूट्यूबर हो चुके हैं, उन सबने अपने सोशल MEDIA पर, अपने, अपने यूट्यूब पर यह कहना शुरू कर दिया कि कॉमनवेल्थ गेम इतना शानदार आयोजन था, लेकिन दिल्ली की ट्रैफिक नहीं रोकी गई, दिल्ली के आम लोगों को सड़क पर आने से नहीं रोका गया। ये सब के सब प्रोवोक कर रहे थे कि पब्लिक सड़क पे उतरकर दंगा करने लगे, फसाद करने लगे। एक सामान्य कॉमनवेल्थ एक खेल की तुलना इतने बड़े आयोजन से किया जाने लगा। कॉमनवेल्थ गेम सिर्फ यमुना किनारे बनाए गए खेल गांव से लेकर के इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम या जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम के जुड़ाव का मामला था। उसके लिए एक स्पेशल सड़क बनाई गई थी और उसी से खिलाड़ियों को आना जाना था। कहां ये सामान्य खिलाड़ी और कहां धरती के 20 विकसित राष्ट्र के राष्ट्राध्यक्षों का मामला। इसकी तुलना जब congress करने लगी तो तय सी बात है BJP को अवसर था। दरअसल BJP और मोदी यही चाहते थे कि congress और उसके खैराती ये सवाल उठाए कि जश्न BJP कार्यालय में क्यों, G20 का जश्न BJP कार्यालय में क्यों। यही उनकी बौखलाहट थी और यही BJP और मोदी चाहते थे।
तब फिर विमर्श होना कि जब congress इस कॉमनवेल्थ गेम को बड़ा बना करके और इस G20 की शानदार उपलब्धि को छोटा करने का षड्यंत्र कर रही थी, तो BJP को यह जश्न दिखाना ही था। विपक्ष के रूप में जो भारत का गौरव है उसे कमतर करने के इस षड्यंत्र में congress फिर फंस गई। 9 से 10 सितंबर तक पूरी दुनिया की नजर भारत पर थी और वो शानदार भारत मंडपम देखकर दुनिया की आंखें चकाचौंध थी। जिस देश को कभी नेहरू ने सांप सपेरों का देश बताने के लिए दुनिया के दूसरे राष्ट्राध्यक्षों के सामने भारत की तस्वीर पेश की, उस भारत की तस्वीर मोदी युग में कुछ ऐसे पेश किया जा रहा था कि हर राष्ट्र के राष्ट्राध्यक्ष एक खास जगह पर जो फ्रेमिंग करा रहे थे वो कोणार्क के मंदिर का, कोणार्क सूर्य मंदिर का वो घड़ी घंटाल था जो बताता है कि भारत ने समय की गणना दुनिया को कैसे सैकड़ों साल पहले सिखाई थी। जब भारत दुनिया के लोग पढ़ना लिखना नहीं जानते थे तो भारत में नालंदा विश्वविद्यालय हुआ करता। दरअसल भारत विश्व गुरु है, दुनिया को प्रधानमंत्री मोदी के अध्यक्षता में, नेतृत्व में यह दिखाया गया। congress की बेचैनी इसी बात को लेकर है। अब चूंकि मोदी BJP के नेता हैं तो BJP ये क्रेडिट क्यों नहीं लेगी? यदि congress खुद ये क्रेडिट लेने लगती कि ये भारत की उपलब्धि है, यदि प्रियंका वाड्रा, rahul gandhi भारत मंडपम में इस आयोजन के फेल्योर होने का रोना ना रोते, भारत की इस उपलब्धि पर वो भी जश्न मना देते, तो BJP का ये जश्न छोटा हो जाता। अब सवाल congress के खैराती उठाते हैं कि ये जश्न BJP को मनाने का अधिकार क्या है। ये जश्न मनाने का अधिकार हर भारतीयों को था, congress को भी था। congress चूकी तो BJP ने इसका फायदा उठा लिया, इसीलिए BJP कार्यालय में यह जश्न जरूरी था। बहुत बहुत धन्यवाद।